ओम नमस्यवाई दोस्तो आप लोग भी शुरू करने से पहले एक बार कमेट में ओम नमस्यवाई बोलना ना भूले तो चलिए दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कवा से जुड़े 10 ऐसे सुब संकेत के बारे में बताऊंगा जो आपको जानना बेहत जरूरी ह दोस्तो आप में से अधिकतर लोग कवा के कुछ ऐसे संकेतों के बारे में नहीं जानते है जिसके वज़ा से वो आने वाले आकामी भविस्य में उनके साथ क्या बीतने वाला है उसके बारे में उन्हें पता नहीं चलता है तो दोस्तो आज के इसी वीडियो में हम आप चरूर देखे और साथी साय दोस्तों comment में Istana लेखना विल्कुल ना भूले और 7 साथी साय चैनल में नों तो सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना भी विल्कुल ना भूले दोस्तों दोस्तो आज मैं आप लोगो दस सुब संकेत बता रहा हूं कववा के बारे में तो दोस्तो ध्यान से सुनिएगा तो हमारे लिश्टे पहले नंबर पे आता है अगर आप लोग कहीं यात्रा में जा रहे हो या किसी कारे से घर से बाहर जा रहे हो तब देखते हो कवी-कवी अचनक आपके घर में कववा आ जाता है तो इसका क्या मतलब होता है तो चलिए दोस्तो मैं आप लोग को बता देता हूँ अगर आप लोग कहीं जा रहे हो किसी भी कार्य में जा रहे हो या फिर कहीं यात्रा में जा रहे हो तो अचानक अगर आपके घर में कववा आ जाता है तो यह आप लोगों के लिए बहुत ही सुबसंकेत होता है इसका यह अगर आप लोग के लिए बहुत ही सुभ संकेत होता है दोस्तों हमारे लिश्ट में अगला नंबर है कववा को जुन्ड में देखना दोस्तों कववा को जुन्ड में देखना सुभ नहीं माना जाता है या एक असुभ संकेत में आता है दोस्तो अगर आप लोग को कववा जुन्ड में दिखाई दे दे तो इसका ये मतलब होता है कि आपका या आपके घर में किसी का तवियत खराख होने वाला है कोई बिमार पढ़ने वाला है दोस्तो इसका उपाय ये है कि आप लोग को सनी देब के मंदिर में जाना है और सरसो के तेल का दिया जलाना है अगर आप लोग जुन्ड में कववा देख लेते हो तो तो दोस्तो हमारे लिश में दूसरी मेंबर पर आता है दक्षिन दिसा से कववा कब बोलना दोस्तो आप सभी को पता है दक्षिन दिशा से कववा कव बोलता है अगर जिन लोगों को नहीं पता है तो चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ दोस्तो अगर दक्षिन दिशा से कववा काउं काउं कर रहा है तो इसका यह मतलब होता है घर में अतिथी आने का संकेत देता है दोस्तो यह तो हम लोग जब भी कववा काउं काउं सुनते है तो हम देखते नहीं कववा की सैड मूँ करके बोल रहा है और हम लोग ये बोल देते हैं कि हाँ कववा काओ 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 कर रहा है तो कोई आने वाला है लेकिन दोस्तो ऐसा नहीं होता है कववा जब भी दक्षिन दिशा की और मूँ करके काओ काओ बोले तभी कोई अतिथी आने का संकेत देता है इसके अलाबा इधर उधर अगर मूँ करके बोलता है तो उसका अलग मतलब बनता है मैं वो भी बताऊंगा जर पूरब दिशा में मूँ करके बोले तो क्या होता है पच्छिन दिशा मूँ करके बोले तो क्या होता है तो जब भी दक्षी दिशा मूँ करके बोले तभी आप लोग समझना कि अतिथी आ रहा है तो हमारे लिश में चोथे नंबर पे आता है कववे का सरीर पर बैठना दोस्तो कववा को असुपक्षी भी माना जाता है और गरूर पुरान के मतावित कववा को यमराज का रूप भी माना गया है ऐसे में अगर आपके उपर कववा आकर बैठ जाता है या चोच मार देता है या फिर आपके उपर बीट कर देता है तो यह आप लोगों के लिए बहुत ही असुप संकेत होता है इसका यह मतलब हो जाता है कि आप आगामी भविश्य में जल्द ही आपके उपर कुछ बड़ी विपता आने वाली है या फिर आपके सिहत में कुछ पूरा असर देखने को मिलेगा इससे बचने का यही उपाय है दोस्तो आप लोग को एकी सनी वार तक जाके सनी देप के मंदिर में दिया जलाना है इससे बचने का यही उपाय है दोस्तो हमारे लिश्ट में अगला नमबर में आता है अगर आप लोग कववा को रोटी खाते हुए देख लेते हो तो क्या संक केत होता है इसका हिए मतलब होता है कि आपका जो गवां दीन है बहुत ऑच्छा जाने वाला है और जो भी आप कारे करोगे तो उसमें हो सके सफलता भी मिल जाएगी आपको तो आपको कव्वा को रूटी खाते हुए देखना यह आप के लिए बहुत ही सुब माना जाता है है दोस्तों अगला नब्र वह आता है कौवे का अंडा देना दोस्तों कौवा का अंडा देना घर के छट में या फिर घर में कोई बगीचाए बगीचे में पेडे में कंछी ज़्याद है तो यह क्या Earth दोस्तों यह संकेत बहुत ही ज्यादा सुभ संकेत होता है अगर आप लोग के घर में कवव अंडा दे देता है तो यह आप लोग के लिए सुभ होता है अब यह सुभ कीस तरह से होता है संतान सुभ की प्रापती नहीं हो रही और आप लोग संतान की प्रापती के लिए बहु दोस्तो हमारे लिए दोस्तो हमारे साथ कोव से बह। गर्वा आपके से लिए बहुतव होता है अगर कोवा अगर फानी से लिए घर में तो जोहीmodern पाुआकि उसारा Sports आपके घर में पानी पीता है तो इसलिए दोस्तों आप लोग हमेशा अपने च्छत में एक कटोरे में पानी जरूर रखे ताकि कोई भी पक्षी में कववा नहीं बूर रहा हूं में सारे पक्षी कोई भी पक्षी आए तो पानी पी सके क्योंकि कोई भी जानवर अपने से प पुनने का काम होता है पानी पिलाना तो किसी भी पच्छी को जानवर को आप लोग पानी जरूर पिला है तो दोस्तों हमारे लिश्ट में अगले नंबर पर आता है उदास अवस्था में कववा को देखना दोस्तों आप लोग अक्सर कववा को काओं काओं करते हुए देखत देख देखते हो लेकिन अगर आप लोग कववा को उदास अवस्था में देख लेते हो तो यह आप लोग के लिए बहुत ही जादा असुब होने वाला है क्योंकि अगर कववा आपके घर में उदास अवस्था में बैठा है आपके घर के उपर तो इसका यह मतलब होता है घर में किसी का तवियत खराप होने वाला है या फिर आपकी आर्थिक इस्तिती भी कमजोर होने वाली है तो जब भी अगर कवा उदा सवस्था में देखे तो आप लोग सनी देव के मंदिर जाके दियाज जरूर जलाए ऐसा करने से जो भी आपके उपर जो नेगटीव एनर्जी है वो धीरे-धीरे खत्म हो जाएगी दोस्तों कि आपके परिवार जलदी किसी की सहनाय बजने वाली है क्योंकि जब भी आप लोग जोडे में कवा देखे लेते हो तो इसका यह मतलब होता है कि अगर आप लोग किसी बधू दरास का समय के खत्म हो रहे तो वह भी खतम हो जाएगा कि जीवन में खुशिया नहीं खुशिया आगी तो जोड़े में कववा को देखना बहुत ही ज्यादा सुब संकेत माना जाता है दोस्तों हमारे लिष्ट में अगला नमेर पर आता है कववा का घर से रोटी का टुकळा लेकर भाग जाना दो बुरा संकेत नहीं है, यह भी काफी अच्छा संकेत है, क्योंकि दोस्तों कववा जब भी आपके घर से कुछ लेकर भागता है, कुछ खाने का समान लेकर भागता है, तो इससे आपके घर में कभी भी अन की कमी नहीं होगी, आपको घर में कभी खाने की समस्या नहीं होगी, या आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा संकेत होता है तो दोस्तों या थे 10 संकेत का हुआ के तो दोस्तों वीडियो आप लोग को कैसा लगा कमेट सेक्षन पे आप लोग मुझे जरूर बताईएगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करेगा अपने दोस्तों के साथ वाट्साप पे सेयर कर देजगा किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप मुझे कमेट में पूस सकते है या फिर मैंने अपना इंस्टागराम का लिंक दे रख डिस्क्रिप्शन में आप लोग मुझे इंस्टागराम को भी मैसेज कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में तब तक लिच्छा हिन जय भारत